Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. In the licks in the band. Legacy.
Well hello guys welcome back to be expert so आज मैं आपके लिए एक और मोटिवेशनल video लेके आई हूँ। और आप इस video को देखने के बाद end तक देखने के बाद ये ज़रूर मान लोगो मान लोगे कि जैसे मैं अपनी हर एक video में बोलती हूँ कि negativity को अपनी लाइफ से जिस दिन निकाल के बाहर फेंक दोगे, उस दिन आपकी लाइफ में एक अलग और एक बहुत ही अच्छा चेंज आएगा। सो, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं हम video सो, video में कुछ ऐसा सॉरी स्टोरी में कुछ ऐसा होता है कि दो दोस्त होते हैं। जिगरी दोस्त वो होते हैं जय और वीरू वाली स्टोरी जय और वीरू जैसी दोस्ती होती है ठीक है। वो लोग बच्चे होते हैं एक बारह साल का होता है और एक छः साल का होता है ठीक है। दो आधी उम्र वाला दो मतलब एक बंदा एक दोस्त की उम्र होती है बारह साल और दूसरे की होती है छः साल यानी कि जो छोटा वाला दोस्त होता है उसकी बड़े वाले दोस्त के कंपेयर में आधी उम्र होती है ठीक है। तो वो दोनों लोग क्या करते हैं एक दिन अपने गाँव से बहुत दूर एक जंगल में जाते हैं। ऐसे ही मस्ती मज़ाक में घर पे किसी को नहीं बताते, ठीक है। और वो लोग ऐसे ही घूमते फिरते चले जाते हैं। बातों ही बातों में जो बड़ा दोस्त होता है उसने इस बात का ध्यान नहीं दिया कि आगे एक गड्ढा है, एक कुआँ है, जिसकी चारों तरफ़ से कोई बाउंड्री नहीं हो रखी है। जैसे होता है ना, बाउंड्री हो जाती है कुएँ के चारों तरफ़, जिससे कि इंसान गिरे ना उसमें, ऐसा कुछ नहीं था उस कुएँ में। और वो लड़का धड़ाम से कुएँ के अंदर गिर गया। जो छोटा दोस्त था वो परेशान हो गया और उसने देखा कि क्या करूँ मैं अब। वो बहुत देर तक चिल्लाया और उस बड़े दोस्त को तैरना नहीं आता था, उसकी जान यहाँ अटकी हुई थी। उसने लड़के ने डिसाइड किया, जो छह साल वाला था, उसने डिसाइड किया कि कुछ नहीं हो सकता, जो करना है मुझे करना है। उसने बहुत देर इधर उधर देखा, बहुत ढूँढने के बाद उसे एक रस्सी से बंधी हुई बाल्टी दिखाई दी जो कि कुएँ से बहुत दूर पड़ी थी। उस बंदे, उस लड़के ने क्या किया, उस बाल्टी को उठाया और कुएँ में फेंक दिया और अपने दोस्त को बोला कि इसके ऊपर बैठ जा या इसके ऊपर चढ़ जा, इसे पकड़ ले बाल्टी को और मैं तुझे बाहर खींचूँगा। उस लड़के ने कुछ नहीं देखा, क्योंकि जब जान पे बनाती है तो हम लोगों को लगता है कि हर एक वो चीज़ जो हमें बचा सकती है हमें उसकी हेल्प लेनी चाहिए। उस लड़के ने उस बाल्टी को पकड़ लिया और जो छह साल का छोटा सा लड़का था उसने उस बाल्टी को खींचना शुरू किया। धीरे धीरे उसने जब कोशिश की तो बाल्टी जरा सी भी ऊपर नहीं आई, क्योंकि डेफिनेटली वो बारह साल का लड़का था और एक छह साल का लड़का कैसे खींच सकता है उसे ऊपर। उसने बहुत कोशिश की और बहुत कोशिश करने के बाद उसने देखा कि धीरे धीरे बाल्टी जो है ऊपर आने लगी। उसने अपनी ज़िंदगी में इतनी मेहनत कभी नहीं की होगी, क्योंकि छह साल का बच्चा था। उसने अपनी सारी ताकत उस बाल्टी को खींचने में लगा दी, इतनी ताकत लगा दी कि उसने धीरे धीरे करके बहुत मेहनत करने के बाद अपने उस दोस्त को कुएँ से बाहर निकाल लिया। वो जो बड़ा लड़का था वो बहुत ज़्यादा खुश था। उसने जैसे ही अपने छोटे से भाई को गले लगाया, एक छोटे से भाई, उस छोटे से लड़के ने बोला डरते हुए कि हम लोग घर वालों को क्या बताएँगे।
पहले तो लोगों के दिमाग में ये बात आई कि नहीं बताते हैं, ठीक है, बट उन्हें लगा कि कहीं कोई ना कोई तो होगा या हो सकता है किसी ने हमें देखा हो और हमारी मदद करने ना आया हो और वो घर जाके बता दे। तो फाइनली दोनों ने डिसाइड किया कि चलो घर चलते हैं और हम अपने घर वालों को सारी चीज़ें सच सच बता देंगे। वो जैसे ही घर पहुँचे, उन्होंने अपने घर वालों को बताया और उन लोगों को जैसे लग रहा था कि हमें बहुत ज़्यादा डांट पड़ने वाली है कि तुम लोग वहाँ क्यों गए, क्या किया, ये सब। उस सबसे उलट हो गया सब कुछ और उन्हें, उनके घर वालों ने इस बात पे विश्वास ही नहीं किया कि ऐसा हो सकता है। डेफिनेटली कैसे कर सकते हैं लोग विश्वास? धीरे धीरे पूरे गाँव में बात फैल गई कि एक छह साल के लड़के ने एक बारह साल को बारह साल के लड़के को कुएँ से निकाला है और ये बात कोई मानने को तैयार नहीं था कि ऐसा हो सकता है। क्यों? क्योंकि वो छह साल का लड़का जितनी हाइट का था, जितने वेट का था, उससे डबल जो है वो बारह साल वाला लड़का था। बट गाँव में एक ऐसा इंसान था जिसने उनकी बात पे विश्वास किया। लोग मानते थे कि उनका जो है आ, उनकी बुद्धि या फिर उनका ज्ञान बहुत है और वो हमेशा सबसे समझदार है। वो जो भी बोलते हैं वो सच ही होता है। लोगों को पहले तो लगा कि ये कैसे बोल सकते हैं कि इस छोटे से बच्चे ने ऐसा किया होगा। बट फिर वो सारे लोग इकट्ठा होकर उस उस चाचा के पास गए और उसने उन्होंने पूछा कि आप उनकी बात पे कैसे विश्वास कर सकते हो? तो उस चाचा ने बोला कि ये जो भी बोल रहे हैं ये सच बोल रहे हैं, ये बच्चे हैं, झूठ बोलना नहीं आता इन्हें। तो गाँव वाले ने पूछा चलो ठीक है, बता दो जरा कैसे किया होगा इस लड़के ने ऐसा। तो चाचा ने बोला मेरे को क्या बताना है, इस लड़के ने खुद बताया है कि कैसे इसने बाल्टी से अपने दोस्त को बाहर खींच लिया। लोग बोले कैसे हो कैसे सकता है। जो चाचा जी थे वो मुस्कुरा दिए। मुस्कुराने के कुछ देर बाद वो बोले कि इस लड़के ने ऐसा इसलिए कर दिखाया क्योंकि इसके आसपास दूर दूर तक कोई ये कहने वाला नहीं था कि तू ऐसा नहीं कर सकता, तू अभी छोटा है, तुझसे नहीं खींचा जाएगा, तू अपने दोस्त की जान नहीं बचा सकता। यहाँ तक कि उस हड़बड़ाहट में उस लड़के के दिमाग में एक बार भी ये नहीं आया होगा कि मैं खुद से ये नहीं कर सकता। उस लड़के के दिमाग में सिर्फ एक ही बात थी कि हाँ मुझे करना है और मैं कर दिखाऊँगा। इसी जज्बे के साथ उस बंदे ने उस लड़के को बाहर निकाल दिया। लोग हैरान थे ये सोच के कि ऐसा कैसे हो सकता है। फिर उस चाचा ने बोला कि जब तक तुम्हारे अंदर negativity होगी, जब तक तुम ये सोचोगे कि मैं ये नहीं कर सकता, मैं इसके काबिल नहीं हूँ, मैं इसके लायक नहीं हूँ, तब तक तुम उस चीज को कभी नहीं पा सकोगे। So moral of the story क्या है? मोरल ऑफ द स्टोरी सिर्फ इतना है जो मैं आपको अपनी हर एक वीडियो में बोलती हूँ कि अपने अंदर से negativity बाहर निकाल के फेंक दो। जिस दिन negativity चली जाएगी उस दिन आपको कोई भी काम मुश्किल या फिर नामुमकिन नहीं लगेगा।
सिर्फ इतनी सी बात है कि जिस दिन आप इस चीज़ को करने की ठान लो कि मैं ये करूँगा, मुझे ये एग्ज़ाम क्रैक करना है, मुझे नौकरी चाहिए, मुझे गवर्नमेंट जॉब चाहिए, मैं आईएएस ऑफिसर बनना चाहता हूँ, मैं आर्मी में जाना चाहता हूँ, मैं एनडीए ज्वाइन करना चाहता हूँ, मैं नीट ज्वाइन करना चाहता हूँ, कुछ भी, उस दिन के बाद से आपके दिमाग में एक परसेंट भी ये negativity नहीं आनी चाहिए कि मुझसे ये नहीं हो पाएगा। लाइफ में बहुत प्रॉब्लम, बहुत ऐसी सिचुएशन आ जाती है जब आप टूट जाते हो बुरी तरह से, हालातों के सामने हार मान लेते हो। बस उसी टाइम कभी ये मत सोचना कि मुझसे ये नहीं होगा, मैंने बहुत कोशिश कर ली बट अब नहीं होगा। जिस दिन दिमाग में ये बात आ गई उस दिन पूरी तरह से हार जाओगे। लाइफ में कुछ बन तो जाओगे पर रिग्रेट हमेशा रहेगा। बहुत से लोग ऐसे देखे हैं मैंने दुनिया में जिनका सपना होता है कि मैं एक अच्छी खासी गवर्नमेंट जॉब चाहता हूँ, मैं आईएएस ऑफिसर बनना चाहता हूँ, मैं एनडीए ज्वाइन करना चाहता हूँ, बट दो तीन बार अटेम्प्ट करते हैं, दो तीन बार कोशिश करते हैं, उसके बाद ये सोच लेते हैं कि मुझसे नहीं होगा और वो आज की डेट में बीस तीस हज़ार की प्राइवेट जॉब कर रहे होते हैं, जिन्होंने जिन्हों जिसमें उन्हें अपने बॉस की सुननी भी पड़ती है और महीने के आखिर में खर्चे निकालने तक के पैसे नहीं बचते। सिर्फ इतनी सी बात ध्यान में रखना कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनकी फर्स्ट अटेम्प्ट में सारी जॉब्स या फिर सारे एग्जाम्स क्लियर हो जाते हैं, बट बहुत लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी किस्मत उन्हें दो तीन साल चांस दे नहीं देती, उन पे you know उनकी किस्मत अच्छे तरीके से उनका साथ नहीं देती और वो चार पाँच साल बाद कुछ चीज़ कर देते हैं। और चार साल बाद उन लोगों ने जो संघर्ष किया था, जो मेहनत की थी, उसका आउटपुट भी बहुत अच्छा होता है। मैं चाहती हूँ कि आज आप सभी लोग ये प्रण ले लें कि हम अपनी लाइफ से negativity बाहर निकाल के फेंक देंगे। हम चाहे कुछ भी करें, चाहे वो कितना भी मुश्किल हो, लाइफ के किसी भी मोड़ पर हम ये नहीं बोलेंगे कि मुझसे अब नहीं होगा। जिस दिन लाइफ से negativity निकल जाएगी उस दिन आपकी दुनिया देखने का नजरिया ही बदल जाएगा। आपको कोई भी मुश्किल हो, कितनी भी मुश्किल हो, आप उस चीज का सामना कर सकते हो। So that's all for today's video. I hope you like this video और इस वीडियो से आपने अपनी लाइफ में एक जरूर एक नया लेसन ले लिया होगा। I just want कि आप लोग सब स्टे पॉजिटिव, negativity को बाहर निकाल दो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर करना। अगर कोई चीज ना समझ आई हो तो वीडियो को दोबारा देख लेना और अपनी राय इस स्टोरी के बारे में कमेंट सेक्शन में छोड़ के जाना बिल्कुल मत भूलना। एक और बात, अपनी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर करना, क्योंकि हम चाहते हैं कि एक दिन इस दुनिया से सारी negativity निकल जाए। ठीक है, अब जो लोग इस चैनल पे नए हैं, I hope आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आई हो और आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।